हेलो बच्चो नमस्कार स्वागत है आप सभी का डाउटनट नीट के इस चैनल पर नमस्कार बच्चो उमीदें आप सब बढ़िया तरीके से पढ़ रहे होंगे और अपनी नीट 2030 की तयारी में जोरो शडो से जरूर लगे होंगे तो इसी तयारी को और मजबूत बनाने के लिए हम आपकी कैसे मदद करने आए हैं उसके बारे में चर्चा करते हैं काम है सर जी सर बिलकुल तो बच्चो सबसे पहले तो आप सभी का यार बहुत-बहुत स्वागत है ओके तो जिन्ज घड़ी का आप सब बेसबरी से इंतजार कर रहे थे कि सर हमारी कब से आप regular classes चलाओगे तीनों classes कब से regular चलाओगे तो उसी को ले कर के बच्चो आपके सामने बहुती बड़ी बात लेकर आए हैं जी सर सो बीटा जैसा कि मैंने आप लोगों को बताई दिया था कि हम लोग लेकर आए हैं आपके लिए एक बहुती ध तक की होएगी और इसमें बायो कैसे कवर की जाएगी फिजिक्स कैसे कवर की जाएगी केमिस्ट्री कैसे कवर की जाएगी वह हम आपको बताने वाले हैं एक काम करते हैं सर पहले पहली बात तो यह कि अब आपकी मंडे से मंडे से मंडे से आपकी डेली क्लासेज होने वाले थीनों अब उस लाइन पर काम करने वाले हैं तो आपकी डेली की डेली तीन क्लासेज होईगी अब मैं बता दूँ अपन केमेस्ट्री में क्या करने वाले हैं तो बच्चों जिस तरीके से भी हम पढ़ रहे थे कि वन शोट हर एक चेप्टर का अपन कर रहे हैं ओके तो अब वन शोट के साथ साथ हम थ्योरी तो पढ़ेंगे लेकिन अब हमारा मेन फोकस रहेगा क्यूशन प्रैक्टिस पर जितने ज़्यादा हो सके हम क्यूशन लगाएंगे आप बहुत सारे बच्चे ओल्रेडीन चेप्टर्स को पढ़ चुके हैं तो अब आपका फोकस होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा प्रैक्ट जो मैंने आपको लिए केमेस्ट्री में सोची है कि बढ़िया से बच्चों को थियोरी प्लस कुशन करवाये जाएं जिससे कि वह अच्छे से अपने एक्जाम के लिए प्रिपेर हो सके जी सर अब आप बताईगे ठीक है अब मैं आपको बता देता हूं बायो में कैसे करें यह जो डॉक्टर साहब सीरीज है इसमें बायो का लेकर आने वाला हूं तो इस सीरीज में आपसे मैंने पूचा कुछ मेरे को नाम बताएगा आप लोग ने बोला सर तुफानी सीरीज सर ये नाम सर ऐसा नाम तो बैटर मेरे को जो नाम लगा वो हमने रग दिया क्या डॉक इनमें हमें करनी है कोशन की प्रैक्टिस तो दस हजार कोशन में लेकर आने वाला हूं और इन दस हजार कोशन में मैं कौन कौन से कोशन लेकर आँगा प्रिवियस यर कोशन और मल्टिप्लिकेशन वाले कोशन और कथन कारण वाले कोशन और कथन कथन वाले कोशन और सामाने क जो questions होएंगे यह सारे level के questions लेकर आँगा और यह questions chapter wise नहीं लेकर आँगा ये भी मैंने आपको बता है chapter wise नहीं लेकर आँगा क्योंकि chapter wise लेकर आँगा तो आप मुझे बताएगे नीट के exam में chapter wise questions आते हैं? नई कैसे आते है? mixed होते हैं तो मैं mixed type के questions लेकर आँगा अब ये करने से ना क्या होएगा आपकी mental ability पता लगेगी कि आप कितने पानी में हैं तो असलियत आपकी जो पॉल जो खुलने वाली जो चीज है ना वो आपको इस series में पता लगेगी कि आपके कितने questions सही होने वाले हैं ठीके? so ten thousand questions दस हजार questions 38 चैप्टर के 10 हजार questions normal नहीं हैं अगर आप ने ये 10 हजार questions शिदत से कर लिए मैं short shot कह रहा हूँ short shot कह रहा हूँ आपके hundred percent marks आ सकते हैं 360 में से 360 marks आपके आ सकते हैं ठीके दोस्त? so इस तरीके से हम करने वाले हैं biology की preparation इस सीरीज में अब मैं चाहूँगा इस सर आप physics का और बता दीजे बलकुल सर अगर बायों में 360 में 360 आ जाए और physics और chemistry में इसी प्रकार से अगर आप 120 नंबर से ज़दा लिया आए तो government college की seat ना मिले आपको ऐसा हो ही नहीं सकता ना आपको इस दुनिया में कोई ताकत नहीं रोक सकती कि आपको government college की seat ना मिले तो आप लोगों को all the very best need 2023 के लिए अब physics के लिए हम क्या करने वाले बायों तो हो गया से उनका revision मैंने करवा दिया है उनके theoretical points पढ़ा दिये हैं मैंने आपको तो उसके लिए already classes हो चुकी यह one shot हो चुके तो उसकी playlist में बनवा दी हो आप YouTube चैनल पर देख सकते हैं इसके अलावा साथ ही साथ आपकी आप जो YouTube पे free classes चलने वाली है उनक्लास इस में क्लास 11 का revision करेंगे और साथ हम class 12 में portion wise question करने वाले हैं क्योंकि क्या होता है कि जैसे पार सर ने भी बताया कि सर chapter wise question तो कर लेते बच्चे लेकिन portion wise मतलब कि 3-4 chapter मिला कर क्योंकि नीट की exam में आपको random questions आएंगे पहला question आगा पहला चाप्टर से दूसरा question आगा class 12 का तीसरा question आगा class 11 के आखरी चाप्टर से तो आपको दिमाग स्विच होना चाप्टर टू चाप्टर तो उसके लिए हम स्टार्टिंग के किने दिनों तक class 11 के जो important chapters हमारे बच्चे वे उन्हें cover up करेंगे और उसके बाद में हम class 12 और class 11 के mixed questions लगाने वाले तो mixed questions जो है वो भी हम लगाएंगे और यह जो mixed questions होंगे यह भी आप मान के चलो 10,000 biology में 10,000 physics में 10,000 chemistry में आप 45 दिन में questions लगा लोगे और इतने questions अगर आप लगा लोगे और इतने theory revise कर लोगे तो 100% आपका revision बहुत बहतरीन तरीके से हो जाएगा और आप बहुत महनत के साथ बढ़िया से नंबर बढ़ा सकते हैं अपनी need की exam के लिए तो all the very best सभी को नवीद है कि आप सभी यह doctor साथ series के लिए बहुत जोरो सोरो से तयार होंगे और यह वीडियो अपने सारे दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर देना जो लोग इस साल need की exam देना चाह रहे थे जिन्नोंने 12 की exam इस साल दे दी है और जो सोच रहे थे कि यार में एक बार पढ़ कर देख लेता हूं उनके साथ तो at least share कर देना क्या पता आखरी के कुछ दिनो इसमें formula classes भी लगेंगी तो formula classes में हम उस chapter के जिस भी chapter के formula class लगाएंगे उसके सारे या portion wise formula classes जिसमें सारे के सारे formula जो है वो एक बार में revise भी करने वाले हैं तो बहुत कुछ धमाकेदार होने वाला है आप लोग के लिए और इसके अलावा कहानी अभी खतम नहीं हुए हमने आने वाले जो 45 दिन बचेंगे उसके बाए उन दिनों में भी आखरी के पंदराबिस दिन के लिए आखरी के एक मेने के लिए उसके लिए स्टेजेस बना रखे आप लिए बहुत कुछ प्लान कर रखा है तो आप सभी का साथ और सहीयोग की जरूँत है ताकि आप सभी को ह यूट्यूब पर जो फ्री क्लास होंगी इसका फाइदा भी उठाना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना तो यह चोटा सा प्यारा सा वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं यह एक इंफॉर्मेशन हमें आपको देनी थी उमीद है इन्फॉर्मेशन आपको बहुत आससे में रिग्लरली क्लास का टाइमिंग बहुत देता हूँ क्लास का टाइमिंग 12-30 बजए और 8बजे होने वाला है ने क्लास होंगी हम मिलते हैं स्कुध को थाइंक यो टाडा बाई बाई